नमसकार दोस्तो, स्वागत आप सभी के एक वर फिर से मेरे यूटूब चैनल में और मैं एक वर फिर से प्रस्तुतू आपके सामने एक बड़े ही महतपुन विशे के साथ दोस्तो हम सभी अपना भविशे जानना चाते हैं वर्तमान में रहते वे भविषय के बारे में जानना बहुत साधारन इच्छा है और इसे पूरी मानावजाती का प्राकर्तिक सवभाव भी कहा जा सकता है अपना भविषय जानने के लिए तरह तरह के हम उपाई भी करते हैं जो लोग हस्त रेखा सास्तर में विश्वास रखते हैं वे लोग जयोत्सियों के पास जाकर अपना हाथ दिखाते हैं और भविश्य के बारे में जानने की कोशिस करते हैं हस्त रेखा सास्तर की माने तो केवल हस्त रेखा से ही किसी भी मनुश्य का पूरा भविश्य जाना जा सकता है हस्त रेखा की मदद से मनुश्य अपने संपूर जीवन के बारे में जान सकता है तो आज की वीडियो में हमारा सबसे पहला सवाल है क्या समय के साथ साथ बदलती रहती है हाथ की रेखाई जब किसी बच्चे का जनम होता है तो उसके हाथ की रेखाई काफी बारीक होती है जो समय के साथ साथ गहरी होती जाती है कई लोग ये जानना चाते हैं कि क्या हमारे हाथों की रेखाई बदलती भी है या जीवन भर एक जैसी ही रहती है यदि आपके मन में इस तरह का सवाल उठता है तो इसका जवाब है हाँ हमारे हाथ की रेखाई या हस्त्रेखाई समय समय पर बदलती रहती है हलाकि हस्त्रेखा कभी भी अचानक नहीं बदलती इसे बदलने में काफी समय लगता है तो क्या भुषय के बारे में कोई एहम जानकारी भी देती है हस्त्रेखाई मानेताओं के अनुसार इंसानों के करम के हिसाब से उसकी हस्त्रेखाई बदल जाती है हमारे हाथ की रेखाएं हमारे जीवन में आने वाली मुसीबतों के साथ साथ खुसहाल जीवन के बारे में भी बताती है यह हमारे भागे के बारे में भी जरूरी जानकारी देती है हमारी साधी शुदा जिन्दगी कैसी होगी हमारे पास कितना धन होगा जिवन में कितना कश्ट होगा भविशे में हमें कब सफलता मिलेगी आदी चीजों के बारे में हम पहले से ही जान सकते हैं कई लोग चाहकर भी नहीं अपनाना चाते इस बात को और वो अपना भविशे ही नहीं जानना चाते हैं तो जहां कुछ लोग हस्त्रेखा पर काफी विश्वास भी करते हैं तो कुछ लोग में जिसे साररिक बनावट का हिस्सा मानते हैं इसके अलावा कई लोग ऐसे भी हैं जो हस्त्रेखा पर विश्वास तो करेंगे लेकिन वो अपनी हाथ की रेखाएं देखकर भाविश्य नहीं जानना चाहते हैं दरसल इसके पीछे एक तर्क दिया जाता है कि यह दिन का भाविश्य शांदार होगा तो उनके आदते बिगड़ जाएगी और उनका भाविश्य अच्छा नहीं